नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम इंजीनियर Er.Vinay Rai है और आप देख रहे हैं Career Defence School Ambala. दोस्तों, इस नई वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस नई वीडियो में हम लोग बात करेंगे Sainik School Gopalganj की। तो दोस्तों, अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं और अगर आपने class 6 Sainik School Gopalganj का फॉर्म भरा था, जिसका पेपर 5 जनवरी 2020 को कंडक्ट किया था संडे के दिन, तो ये वीडियो आपके लिए। तो जितने भी बिहार से लोग बिलोंग करते हैं इस वीडियो को ध्यान से देखें, क्योंकि इसमें Sainik School Gopalganj की जानकारी दी गई है। और आपको मैं बता दूं कि Sainik School Gopalganj की जो स्थापना है वो 2003 में की गई थी और इसका जो फीस स्ट्रक्चर है वो 1,23,000 यानी 1,23,000 रुपए जनरल कैटेगरी से लिया जाता है, जबकि जो एससी और एसटी कैटेगरी के बच्चे हैं उनसे 1,21,000 रुपए चार्ज किया जाता है। तो अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं, बिहारी स्टूडेंट है, तो ये वीडियो आपके लिए है। तो आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा स्कॉलरशिप फॉर्म नहीं भरा है, जिसका पेपर 22 मार्च, 29 मार्च और 5 अप्रैल को कंडक्ट किया जाएगा, आपको क्या करना है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। टोटल 60 स्टूडेंट्स को 2020 में हमारे स्कूल में फ्री पढ़ाया जाएगा। तो आपको क्या करना है, जल्दी से जल्दी Sainik School Gopalganj की वीडियो पूरी देखनी है और हमारा स्कॉलरशिप फॉर्म आपको जल्दी से जल्दी भरना है। तो अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, तो यहाँ पे जो एससी वाले होते हैं, Sainik School Gopalganj की अगर बात करें तो 15% सीट्स रिजर्व्ड होती है। 15% सीट्स का मतलब ये हो गया कि आपको करीब करीब 12 से 15 सीट्स दी जाती हैं सिक्स्थ क्लास के लिए, इसमें बच्चों को सेलेक्ट किया जाता है। तो ये वो बच्चे हैं जो एससी कैटेगरी से Sainik School Gopalganj में सिक्स्थ क्लास के लिए चुने गए हैं। अगर हम लोग बात करें एसटी कैटेगरी की, तो एसटी कैटेगरी में सिर्फ 7.5% सीट्स होती है, यानी आप मान के चलिए कि करीब करीब 3 से 5 सीटें जो होती हैं वो एसटी कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड होती हैं Sainik School Gopalganj में। और ये वो रोल नंबर है जिसमें से बच्चों को सेलेक्ट किया जाएगा। आगे चलते हैं और बात करते हैं जो डिफेंस कैटेगरी के बच्चे हैं। जो डिफेंस कैटेगरी के बच्चे हैं उसमें करीब करीब 24 बच्चों को सेलेक्ट किया गया है। ये वो रोल नंबर है। अगर आप डिफेंस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो देखिए कि क्या आपके बच्चे का रोल नंबर इस लिस्ट में है, अगर है तो आपका बच्चा सेलेक्टेड है। और ये है जनरल कैटेगरी। आपको पता है सबसे ज्यादा जो सीट्स रिजर्व्ड होती हैं, 67% सीट्स रिजर्व्ड होती हैं, वो जनरल कैटेगरी में होती है। तो यहाँ पे जो जनरल वाले हैं उनको अपना रोल नंबर चेक करना है। और यहाँ पे आपको देखना है जो सेम जो आपके डिफेंस कैटेगरी के बच्चे हैं जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, यानी बिहार से बिलोंग नहीं करते हैं, किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं। आपको पता है डिफेंस वालों के लिए 25% सीटें रिजर्व्ड होती है, तो आपको इसमें चेक करना है। और जो अन्य राज्य से आते हैं यानी अदर स्टेट जनरल वाले बच्चे हैं, वो यहाँ पे अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। बहुत ही छोटी सी वीडियो है।
और इन बच्चों को क्या करना है, मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा 20 फरवरी से। आप लोगों को एक्टिव रहना है और आप लोगों को कॉल लेटर आएगा। यहाँ पे देखिए पॉइंट दिया गया है, अगर किसी अभ्यर्थी को 9 फरवरी 2020 तक कॉल लेटर नहीं प्राप्त होता है तो वो Sainik School Gopalganj की वेबसाइट www.sainikschoolgopalganj.in पर लॉगिन कर प्राप्त कर सकते हैं तथा दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ स्कूल द्वारा बताई गई तिथि तथा समय पर गोपालगंज सदर अस्पताल में आपको पहुंचना है। तो आप लोगों का मेडिकल किया जाएगा और अगर आपको कॉल लेटर नहीं मिलता है तो आप directly Sainik school Gopalganj dot in पर जा करके डाउनलोड कर सकते हैं अपना रोल नंबर डाल करके। ठीक है जी, तो ये कुछ ऐसी बातें हैं। और आपको जो रहने खाने पीने का जो बंदोबस्त है, जो 2 से 3 दिन का मेडिकल कंडक्ट किया जाएगा, मैं आपको बता दूं प्रत्येक छात्र को चिकित्सा परीक्षा अपने अभिभावक यानी माता-पिता के साथ आना होगा। वह 2-3 दिन रहने की व्यवस्था स्वयं करनी होगी। अभिभावकों से अनुरोध है कि अभ्यर्थी के कान अवश्य साफ करवाएं, अन्यथा मेडिकल नहीं किया जाएगा। यानी बच्चों को आपको बता दूं, जो भी बच्चे मेडिकल के लिए जा रहे हैं वो अपने रहने खाने पीने का बंदोबस्त करेंगे कम से कम 2 से 3 दिन का। और कहाँ पे करेंगे? गोपालगंज सदर अस्पताल के पास में। और इसके अलावा आपको इंपॉर्टेंट चीज ये भी बता दें कि बच्चे का कान और बच्चे के दांत आपको साफ करवा करके लेके जाना है। और अगर आपको किसी भी तरह की दिक्कत आती है तो zero six one five zero two nine five double one four पर आप कॉल करके Sainik School Gopalganj में आप कोई भी जानकारी ले सकते हैं। तो अगर आप बिहार से हैं, Sainik School Gopalganj के लिए आपने फॉर्म भरा था तो ये वीडियो आपके लिए। Seven four one double nine double nine double two eight हमारा HELPLINE NO है। हर रोज रात को 9 से 10 मैं लाइव आता हूं, आप कोई भी क्वेरी कर सकते हैं डायरेक्टली लाइव आकर के। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।